साल 2015 में चाइना और पाकिस्तान एक इकोनॉमिक डील को साइन करते हैं, जिस डील का नाम रहता है चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर। और इस डील के बारे में बढ़ चढ़कर मीडिया में कुछ इस तरीके से दिखाया जाता है जैसे कि चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर से पाकिस्तान का जो नक्शा है वो कंप्लीट तरीके से बदल जाएगा और पाकिस्तान को काफ़ी अच्छा रिकॉग्निशन मिलेगा ग्लोबल प्लेटफॉर्म पे। लेकिन होता ठीक इसके विपरीत है, जहां जहां पाकिस्तान में चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर के ऊपर काम हो रहे थे, मोर और लेस सभी प्रोजेक्ट्स के ऊपर इतना ज़्यादा अटैक्स किए गए कि बहुत हद तक हम कह सकते हैं कि चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर वो अचीव नहीं कर पाया जो अचीव करना था। इसी में बहुत सारे चाइनीज इंजीनियर्स या वर्कर्स की जान जाती है। लेटेस्ट इसी साल के मार्च के महीने में कुछ चाइनीज इंजीनियर्स मारे जाते हैं, जिसके बदले चाइना पाकिस्तान से 2.58 मिलियन कॉम्पनसेशन मांगता है। ये अमाउंट अपने आप में बहुत ही बड़ा हो जाता है। क्या है ये पूरा मामला, इसको हम समझते हैं। मगर आगे बढ़ने से पहले आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। कुछ बातों का ध्यान रखना बेहद जरूरी होता है। भले हम चाइना पाकिस्तान के बारे में पढ़ रहे हैं, लेकिन फिर भी भारत में अगर कभी भी फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आता है तो वो इन्वेस्टमेंट किन शर्तों पे आता है, किन कंडीशन पे आता है और उससे हमें कितना फायदा होगा और उसे जो देश इन्वेस्ट कर रहा है उसे कितना फायदा होगा, इन सब चीजों को कैलकुलेट करना बेहद जरूरी होता है। कहीं ऐसा ना हो कि सामने वाला देश आपके देश में इतना ज्यादा इन्वेस्टमेंट कर दे कि आप उस देश का एक कॉलोनी बन जाए। ऐसा ही कुछ देखने को मिल रहा है पाकिस्तान के केस में, जहां पे पाकिस्तान चाइना से इतना ज्यादा लोन ले रखा है कि बहुत हद तक आज के डेट में पाकिस्तान चाइना का एक कॉलोनी बन गया है। और इसमें अगर आप बात करें बहुत ही न्यूट्रल पॉइंट ऑफ व्यू से, तो इसमें चाइना का बिल्कुल भी गलती नहीं है, बल्कि पाकिस्तान के जो लीडर्स है उनका गलती है। समय दर समय पाकिस्तान में लीडर्स बदलते रहते हैं, वो अपने हिसाब से डील करते हैं और जब वो सत्ता से बाहर निकल जाते हैं तो पाकिस्तान से भी वो फिर बाहर चले जाते हैं और साथ में लेके जाते हैं उस डील में जो अचीव हुआ पैसा है। तो कहने का मतलब है कि हर कंडीशन में जो पाकिस्तान के कॉमन सिविलियंस है, सफरिंग उन्हीं को करना पड़ता है। साल 2015 में चाइना और पाकिस्तान मिलकर CPEC को साइन करते हैं, जहां पे यह बताया गया था कि लगभग इस CPEC project से पाकिस्तान में लगभग 30 लाख से भी अधिक जो जॉब है वो क्रिएट होगा। लेकिन जैसे जैसे ये चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर आगे बढ़ता है, वैसे वैसे मालूम पड़ता है कि चाहे वर्कर्स हो गए, चाहे कॉमन इंजीनियर्स हो गए, सारे के सारे जो है वो चाइना से मंगाए जा रहे हैं। इसके बदले में क्या बताया गया कि क्योंकि पाकिस्तान के जो वर्कर्स हैं या इंजीनियर्स हैं वो इतने स्किल्ड नहीं है कि वो इतने बड़े प्रोजेक्ट्स पे काम कर पाए, तो इन अ वे जो प्रोमिसेस किए गए थे स्टार्टिंग में, वैसा कोई भी प्रोमिसेस फुलफिल नहीं होता है। जिसके कारण क्या होता है कि वहां के जो लोकल लोग होते हैं अलग अलग प्रोविंसेस के, वो इससे काफी खफा होते हैं क्योंकि उनका एरिया का इस्तेमाल किया जा रहा है और उनको उनके घर से निकाला जा रहा, बदले में उनको कोई कॉम्पनसेशन भी नहीं मिल रहा। जो भी पैसे कमाए जा रहे हैं वो या तो पाकिस्तान के जो इस्टेब्लिशमेंट है यानी कि पाकिस्तान आर्मी, या वहां पे जो समय दर समय पॉलिटिकल पार्टी जो सत्ता में रहते हैं उनके लीडर्स कमा रहे हैं। ये इसी साल के मार्च का आर्टिकल है जहां पे आप देख सकते हैं कि 6 चाइनीज इंजीनियर्स की जान जाती है जहां पे उनके कॉन्वॉय के ऊपर अटैक किया जाता है। हालांकि ये कोई पहली बार अटैक नहीं है और पॉसिबिलिटी काफी हाई है कि फ्यूचर में भी ऐसे अटैक्स होंगे। उसके पीछे के बहुत सारे रीज़न है। उन बहुत सारे रीजन में में से अगर हम बहुत ही सिंपल तरीके से समझना चाहें तो एक तो जब से पाकिस्तान भारत से अलग हुआ तब से पाकिस्तान में कभी भी पॉलिटिकल स्टेबिलिटी रही नहीं और पाकिस्तान के जो लीडर्स हैं वो जानबूझ के पाकिस्तान के जो गवर्नेंस है उसमें रिलीजन को मिला दिए और इतना खतरनाक एक कॉकटेल तैयार कर दिया गया कि पूरा का पूरा पाकिस्तान है वो रिलीजियसली एक्सट्रीमिस्ट हो गया है और उसके बाद बहुत सारे आर्म्ड ग्रुप्स का क्रिएशन हो गया है। कोई भी प्रोजेक्ट अगर पास होता है तो उन सब में से इनको कॉम्पनसेशन चाहिए होता है या यूं कह ले कि इनको कुछ एक certain amount as an commission चाहिए होता है। अगर वो नहीं मिलता है तो फिर ये उन सब प्रोजेक्ट्स के ऊपर अटैक करते हैं और सरकार को बताते हैं कि अगर आप हमारे साथ काम नहीं करेंगे तो आपके प्रोजेक्ट्स को ऐसे ही डिले हम करते रहेंगे। वहीं पर अगर हम दूसरा आर्टिकल देखें साल 2021 के अगस्त के महीने का, तो आप देख सकते हैं कि पाकिस्तान के ग्वादर सिटी में क्योंकि चाइना बढ़ चढ़कर इन्वेस्टमेंट कर रहा, इसलिए जो वहां का एक नेचुरल फ्लो था उसको रोक दिया गया, जिसके कारण क्या होता है कि वहां के लोकल लोगों को ना ही इलेक्ट्रिसिटी मिलता है ना ही तो उनको पानी मिलता है, जिसके कारण क्या होता है कि वहां के जो लोकल सिविलियंस होते हैं वो काफी सफर करते हैं, जिसके कारण क्या होता है कि वो लोग मैसिव प्रोटेस्ट करते हैं और सिर्फ प्रोटेस्ट ही नहीं करते बल्कि वायलेंट क्लैशेस भी होता है। तो कहने का मतलब है कि अगर कहीं पे भी आप डेवलपमेंट का प्रोजेक्ट कर रहे हैं और अगर उस प्रोजेक्ट से वहां के लोकल लोगों को अगर बेनिफिट नहीं हो रहा तो उस प्रोजेक्ट को फुलफिल करना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है। और वहीं पे अगर बात किया जाए तो पाकिस्तान जिस तरीके से किसी टाइम पे यूएस का कठपुतली बना हुआ था, वैसे ही पाकिस्तान आज चाइना का बना हुआ है, जहां पे चाइना से बढ़ चढ़कर वो इतने सारे लोन ले लिए हैं कि शायद यहां से आने वाले 100 साल तक भी पाकिस्तान उस पोजीशन में नहीं पहुंचेगा जहां पे वो चाइना के साथ बैठ के एक ठीक ठाक सा नेगोशिएशन कर पाएगा। अगर हम एक US based research institute William and Mary की माने तो पाकिस्तान कुछ 67.2 बिलियन चाइना से लोन ले रखा है और जो चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर का जो करंट बजट है वो कुछ 60 बिलियन अमेरिकन डॉलर से भी अधिक है। तो कहने का मतलब है कि अगर आप अपने देश में इन्वेस्टमेंट बुलाते हैं तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन आपको ये पता होना चाहिए कि आप उस इन्वेस्टमेंट का बेनिफिट किस तरीके से लेंगे और कहीं ऐसा तो नहीं कि उस इन्वेस्टमेंट का जो बेनिफिट है वो सिर्फ सामने वाले देश को मिल रहा है और आप बस लूजर बन के निकल रहे हैं। वहीं पे अगर बात किया जाए चाइना के बारे में तो चाइना बहुत ही अच्छे तरीके से उन्हीं सब देशों को लोन देता है जिन देशों के बारे में उसे पता होता है कि कभी भी वो लोन वापस नहीं कर पाएगा। अगर इसको हम डेटा के फॉर्म में समझें तो 100% में से 80% चाइना ने जिसको लोन दिया है वो सारे के सारे देश फाइनेंशियल डिस्ट्रेस में है और जहां पे उनके पास कोई और दूसरा ऑप्शन नहीं है एक्सेप्ट जो चाइना का टर्म्स कंडीशन है उसको मानने के सिवा। वहीं पे ऑफिशियली चाइना को यह कहा जाता है कि वो दुनिया का लार्जेस्ट डेट कलेक्टर है। तो इससे भी आपको अंदाजा लग जाना चाहिए कि चाइना आज के डेट में कितना बड़ा ग्लोबल सुपर पावर बन गया है और वो किस तरीके से अपने डेट ट्रैप पॉलिसी या यूं कह ले कि अपने बड़ी इकॉनमी और इंफ्रास्ट्रक्चर का बेनिफिट उठाता है। वहीं पे अगर हम बात करें चाइना का लेटेस्ट कॉम्पनसेशन डिमांड का, तो 26 मार्च को जो अटैक हुआ था उसके बदले चाइना डिमांड करता है $2.58 मिलियन pakistan से, ताकि इस अमाउंट को वो चाइना के जो वर्कर्स हैं उनको दे पाएं। और इस पूरे आर्टिकल को आपको पढ़ के लगेगा कि पाकिस्तान ने ऑलरेडी इस अमाउंट को सैंक्शन कर दिया है, जो कि पाकिस्तान की एम्बेसी जो बीजिंग में है उनको मिलेगा, फिर वहां से जो फर्दर ट्रांजैक्शन है वो प्रोसेस होगा। इसी बीच बहुत सारे ऐसे एक्सपर्ट या यूं कह लें कि पाकिस्तान के लीडर्स हैं, उनका ये कहना है कि जिस तरीके से कॉम्पनसेशन वसूला जा रहा है चाइना के द्वारा पाकिस्तान से, ये अमाउंट काफ़ी ज़्यादा अनरीजनेबल है। लेकिन उसके बावजूद पाकिस्तान उस कंडीशन में नहीं है जहां पे वो चाइना से कहे कि जिस हिसाब से आप कॉम्पनसेशन मांग रहे हैं ये अनरीजनेबल है। और एज पर रिपोर्ट अगले महीने शहबाज शरीफ बीजिंग जाने वाले हैं, जहां पे चांसेस काफ़ी हाई है कि वो चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर जिस तरीके से इसे परफॉर्म करना चाहिए था उस तरीके से ये परफॉर्म नहीं किया है, तो हो सकता है कि इन सब मामले में शी जिन और शहबाज शरीफ के बीच में बात हो। तो अगर हम सिंपली इस वीडियो को कंक्लूड करना चाहें तो हमें एक चीज़ तो समझ में आता है कि फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट अच्छी बात होती है, लेकिन किन टर्म्स कंडीशन पे आता है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। और स्लोली एंड ग्रेजुअली अगर आप अपने देश में स्किल डेवलपमेंट नहीं करते हैं तो समय के साथ आप कोप अप नहीं कर पाएंगे। तो चांसेस ये भी काफ़ी हाई होता है कि अगर किसी प्रोजेक्ट को अगर आप अंजाम देना चाहें तो उस प्रोजेक्ट का जो बेनिफिट है आपको ना मिलके जो सामने वाला देश इन्वेस्टर है उसको मिले। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Goodbye.